असलाम लेकूम आज हम आपके लिए लेकर आए हैं काकोरी सीख कवाब की रेसिपी यूँ तो आप इसको देख करके लगेगा कि ये नॉर्मल सीख कवाब की तरीके बनता है लेकिन इसका कुछ खास मसाला इसे बाकी कवाब से डिफरेंट करता है और उन मसालों की वज़े से ये बहुत ही सौफ्ट और बहुत ही खुश्बूदार बनते हैं और इन कवाबों को अगर एक बारा खा लेंगे तो बागी सी कवाब आप भूल जाएंगे खाना वैसे तो इस कवाब की शुरुवात काकोरी से हुई थी लेकिन ये कानपुर और लगनौ में भी बहुत फेम प्रवास था जिसे हमने बारी कट करके गोल्डन फ्राई कर लिया है और इसे हमने इस तरीके से दरदरा पीस लिया है और अब हमने लिया है यहाँ पर 7-8 हरेमिर्श 6-7 लहसुन की कलिया और एक 1.5 इंच का टुकडा अधरक था इन सब को मिलाकर इस तरीके हमने दरदरा प गच्छा पपीता लिया है जिसे हमने पीस लिया है और इदर हमें थोड़े से काजू की टुकड़े लिये है और वन टेबल स्पून पोस्तादाना लिया है तो इनको भी हम बारीक पीस लेते हैं पीस करके पेस्ट बना लेते हैं तो ये रूखा गोश्ट हमने लिया था उसका कीमा हमने घर पर ही तयार किया है और ये फैट हमने लिया है तो फैट भी हमने घर पर ही तयार किया है तो fat कैसे तयार किया जाता है वो मैं next time बता दूँगी आपको और आपको अगर market से आप ले रहे हो तो 1 kg में 100 g आप fat रखवाना उसे साब से दोनों चीज़ों को मिला करके आप वहां पे एकदम बारी कीमा बनवा लीजिएगा अगर आप market से ले रहे हैं तो मैंने इस chopper में बनाया है अगर आप यह chopper लेना चाहते हैं तो इसका link मैं description में दे दूँगी वहां से आप ले लीजिएगा और आप देख सकते कितना बारी किसमें कीमा बना है तो चलिए शुड़ू करते हम इसको बनाना और इसमें मैंने ये तू टेबल स्पून, इस टेबल स्पून से मैंने तू टेबल स्पून फैट रखता है यह भी घर का बना हुआ है तो अब इसमें जाएगा ये एक पूरा निम्बू का रस, तो हम ये डाल देते हैं इसमें, और बस ख्याल रखेगा कि पानी बिलकुल भी नहीं होना चाहिए कीमे में भी, तो हमने ये एक निम्बू का रस इसमें शामिल कर दिया है और इसे अच्छी तरीके से मेला दिया है, और अब हमने इसमें प्याज शामिल किया है ये भी मीडियम साइज का प्याज था जिसे हमने कद्दू खश करके इसका सारा पानी ने चोड़ करके हटा दिया है और सिफ प्याज इसमें रख दिया है और इसके साथ अब हम इसमें रख रहे हैं पपीते का पेस्ट तो ये हम वन टेबल स्पून भर कर रख रहे हैं और साथ में जो हमने हरे मेर्च लहसोन और अधरक दरदरा पीसा था वो हमने सारा इसमें शामिल कर दिया है और जो हमने प्याज बोल्डन फ्राई करके रखा था पेस्ट हमने इसमें शामिल कर रहे हैं और अब इसमें हम क्योड़ा वाटर रख रहे हैं तो यह क्योड़ा वाटर हम इसमें वन टेबल स्पून रखेंगे तो यह आप देख सकते हैं हमने 1 टेबल स्पून रखा और इसके साथ हम इसमें रोज़ वाटर भी 1 टेबल स्पून रख रहे हैं तो ये दोनों चीजों को भी रखना जरूरी है और इसके साथ हमने कवाब का मसाला दर पर तयार किया है वो हम मसाला रख रहे हैं इसमें और साथ में हमने भुने जीरे का पाउडर भी शामिल किया इसमें और जो काजू और पोस्तरदाना का पेस्ट हमने तयार किया था वो सारा इसमें शामिल कर दिया है और अब नमक रख रहे हैं तो नमक में चाप अपने हिसाब से देख लीजेगा और अब हमने इसमें 1 टेपर स्पून देशी घी शामिल करी है और अब इसमें हम प्रेश क्रीम शामिल कर दे रहे हैं अगर आपके पास इस तरी की क्रीम ना हो तो आप दूद पर जमी हुई मलाई निकाल करके उसको अच्छे से भेट लीजेगा और उसमें शामिल कर देज़ेगा तो यह हमने 1 टेपर स्पून इसमें क्रीम भी रखी है और अब इसमें हम बेसन जो हमने ड्राइ रोस्ट करके रखा है यह सारा इसमें शामिल कर दे रहे हैं और अब इसको हम मिला लेते हैं अच्छे तरीके से तो आप देख सकते हैं कि हमने इसे अच्छी तरीके से मिला दिया है और हम अच्छी तरीके से मल रहे हैं आपने भी बस एक चीज़ का ख्याल रखना है कि जब आप इसे मसाले के साथ मिलाएं तो अच्छी तरीके इसी तरीके से आप इसे मल येगा च्वाह है पांच मिर्ट तक तो मल दीजेगा अच्छ से ताकि ये अच्छी तरीके से मिल जाये और बहुत सॉफ्थ बने गे ये और इसे इस तरीके से मिलाने के बाद आप तीन से 4 घुंटे के लिए को मेरिनेट करने जरूर रखेगा जितना जादा हो सके उतना जादा करिए और कम से कम दो घंटे तो करिएगा ही जरूर तब कवाब बहुत अच्छे बनते हैं तो हम इसे फ्रिज में रख देते हैं मेरिनेट करने के लिए उसके बाद हम आपको दिखाते हैं और चार घंटे के बाद हमने फिर्से से निकाला है फिर्से और इसे हम एक मिनट तक और मल रहे हैं इस तरीके से मिला रहे हैं उसके बाद हम इसे कवाब बनाएंगे तो चलिए अब हम इसे कवाब का शेप दे लेते हैं और फटाफट कवाब सेख लेते हैं तो हमने ये थोड़ा सा हाथों को गीला कर लीजेगा फिंगर को और इसके बाद इस तरीके से कीमे का पॉर्ट्शन लेकर के अच्छे से उसको गोल कर लीजेगा और उसके बाद इस तरीके से आप सीख पर लगा करके आप इसे दबा दबा करके सीख कवाब का शेप दे लीजेगा ये आप देख सकते हैं और बहुत अच्छे से अगर सारी चीज़े आप बराबर से रखते हैं तो ये कवाब बहुत अच्छे बनेंगे और तूटेंगे भी नहीं तो आप ये देख सकते हैं मैंने सीख कवाब का शेप इसे दे लिया है कीमे को और अब हम इसे आहिस्ता से निकाल लेते हैं ये आप देख सकते हैं कितने आराम से ये निकल गया है और तूटा भी नहीं, इसी तरीके हम सारे कवाब का शेप दे करके रख लेते हैं तो ये आप देख सकते हैं, हमने सारे तयार करके रख लिए हैं और अब हम इने फ्राई कर लेते हैं तो इधर हमने एक पैन लिया, पैन में हमने इस तरीके सो थोड़ा सा तेल रखा है और इसमें ही हम कवाब को सेहेंगे, तो हमें तेल अच्छी तरीके से गरम करना है उसके बाद फिर हम मीडियम फ्लेम पर सेखेंगे हाई फ्लेम पर मसेखेंगे वरना कवाब उपर से आपके जल जाएंगे अंदर से सेखेंगे नहीं मीडियम फ्लेम पर सेखेंगे तो कवाब अच्छी तरीके से सेख जाएंगे तो हम मीडियम फ्लेम पर ही सेक रहें और सब तरब से पलट प्रट करके हम इसे सेक लेंगे तो आप देख सकते हैं हमने सारे कवाब सेक लियें कितना अच्छा सा कलर आ गया है और हमने इसी तरीके से सेक ना हो मीडियम फ्रेम पर ही हमने सेक आ है और साइड चेंज करकर के हमने सब तरब से सेक लिया है तो ये उपर से भी अच्छे से सिग गया है और अंदर से भी अच्छे से सिग गया है तो अब हम इने निकाल लेंगे और सारे कवाब इसी तरीके सेक लेते हैं तो आप यह देख सकते हैं कि हमने सारे कवाब से एक लिए और बहुती मज़ेदार कवाब बने हैं बहुती सॉफ्ट सॉफ्ट बने हैं कवाब और अंदर से और बाहर से सब अच्छी तरीके से सिख गया है तो अब हम इसका last step जो की इसमें smoky flavor देना है वो हम कर लेते हैं तो इसके लिए हमें ये छोटी सी प्याली इसके पर रख दी है और इधर एक छोटा सा कोईले का टुकड़ा हम इस तरीके से जला लेते हैं उसको और उसके बाद हम इस प्याली में इस कोईले के टुकड़े को देखें इस तरीके से रख देते हैं और इसके बाद हम इसमें आपके पास तेल हो या फिर घी बटर जो भी हो आप थोड़ा सा इसके उपर इस तरीके से रख दीजेगा और इसको फॉरन कवर कर दीजेगा 5-7 मिनट तक कवर रहने दीजेगा उसके बाद बहुती मज़ेदार ये कवाब बनते हैं और इस तरीके स तो कोई बता नगी सकता कि इसे हमने पैन में सेक्के बनाया है क्यूंकि इसकी खुषबू है बिल्कुल औरिजिनल जैसे कोईले पे कवाब सेके जाते वैसी कुषबू है और मज़ा भी बिल्कुल वैसे ही कवाब का है बहृत मज़ेदार ये कवाब बनते हैं तो प्लीज आप इसे ट्राइज जरूर करिएगा हमारे कहने से, इंशाला आपको और आपकी फैमिली को भी ये कबाब बहुत पसंद आएंगे, हमारे याँ तो अक्सर बनते रहता है, तो हमने आपके साथ ये रसिपी शेयर कर दी है, तो रसिपी पसंद आएगे, तो इसे लाइक में किसी और रेसिपी के साथ तब तक के लिए अल्ला हाफेज